हेलो फ्रेंट्स, वेलिकम टू मैं चैनल, तो आज हम शर्ट कॉलर फ्रेंट ओपन कुर्ती बनाएंगे, तो इसके लिए हमने 2.5 मिटर फैबरिक लिया है, ये कॉटन का है और इसकी वेड़ 44 इंच की है, तो सबसे पहले हमने फैबरिक को टू फोल्ड करके रखा है, अभी हम हमने इसे फोल्ड कर लिया है, यहां पर ये ओपन साइड है, और यहां पर फोल्ड साइड है, और इसकी जो लेंथ है वो हमने 42 इंच के लिए है, लेंथाप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते है, अभी यहां पर हम शोल्डर लेंगे, तो शोल्डर मैं ले रही ह 6.5 इंच, अभी यहीं से हम आर्मोल लेंगे, तो आर्मोल भी मैं ले रही हूं 6.5 इंच, इन दोनों पॉइंच को जोड़ देंगे, अभी यहां पर हमें चेस्ट का फोर्थ पाट प्लस 2 इंच मार्जिन ले लेना है, तो मैं ले रही हूं 11.5 इंच, आपका जो चेस्ट का सा उसको 4 से डिवाइड करना है, प्लस 2 इंच मार्जिन एड़ कर लेना है, अभी हम शोल्डर से कमर की लेंगे, तो वो मैं ले रही हूं 14 इंच, और हिप की लेंद भी ले लेंगे, तो वो मैं ले रही हूं 20 इंच, अभी जहां पर हमने कमर लेंद का निशान लगाया है, वह पर हिप का 4 पार्ट प्लस 2 इंच मार्जिन लेना है, तो मैं ले रही हूं 11 इंच, इन 3 पॉइंच को जोड़ देंगे, अभी हम आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे, तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है, और यहां से हम आर्मोल का शेप देंगे, यह हमारा बैक का आर्मोल है, और हा यह हमारा फ्रेंट का आर्मोल है, अभी नेक की मार्किंग करेंगे, तो यहां पर हम शर्ट कॉलर बनाएंगे, तो नेक वेर्थ में ले रही हूं 3 इंच, और नेक डीप में ले रही हूं 3 इंच फ्रेंट के लिए, और बैक के लिए हमें लेना है सिर्फ 1 इंच, उसके यहां से हम राउन्ड शेप दे देंगे, फ्रेंट नेक के लिए, और बैक नेक के लिए भी हलका सा राउन्ड शेप दे देंगे, अभी यहां पर यह जो पॉइंट है, हिप का, इसे हम क्रॉस में एक्सटेंड कर देंगे, तो यह हमारी A लाइन कुर्ती है, इसके लिए हम इस तरह से A-Line Shape में ड्राउ कर लेंगे अभी यहां पर हम 3 इंचू पर मार्क करेंगे और Round Shape दे देंगे तो जिससे हमारे साइट से कोने नहीं निकलेंगे तो अभी हम Cutting कर लेंगे तो सबसे पहले हमें Back Neck और Back Armol से Cutting कर लेनी है तो इस तरह से हमने इसकी Cutting कर ली है अभी हम इसे Open करेंगे और इसमें से हम Back Part को Side में रख लेंगे और Front Part को फिर से Fold कर लेंगे और उसके बाद हम Front Neck और Front Armol की Cutting करेंगे तो हमने Front Neck और Front Armol की Cutting कर ली है अभी Front Part को हम सेंटर से Cut कर लेंगे तो इस तरह से हमने Front Part को सेंटर से Cut कर लिया है यह देखे यहाँ पर हम Button Placket बनाएंगे और यहाँ पर Color बनाएंगे अभी हम Sleeves की Cutting करेंगे तो हमने Fabric को Four Fold करके रखा है यह देखें यहाँ पर Open Side है और यहाँ पर Fold Side है और यह Four Fold हमने लिया है 9.5 इंच का जितना आपका आर्मोल है उससे 3 इन ज़ादा लेना है और Sleeves की Length हमने लिया है 11 इंच Length आप अपने According कम ज़ादा कर सकते है अभी यहाँ Open Side से 3 इंच पर Mark करेंगे और यहाँ से हम Sleeves का Shape देदेंगे अभी यहाँ पर Sleeves Bottom लेंगे तो वो मैं ले रहे हूँ 6.5 इंच इन दोनों Points को जोड़ देंगे और Sleeves की Cutting कर लेंगे तो हमने Sleeves की Cutting कर ली है अभी यहाँ पर Center में एक Cut लगा लेंगे अभी Sleeves को Open करके रखेंगे यहाँ पर Sleeves की दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है उसके बाद ही हमें Front का Armol Draw कर लेना है 1.5 इंच अंदर से और इसकी Cutting कर लेनी है तो इस तरह से यह हमने Sleeves की Cutting कर ली है यह हमारे Sleeves है दोनों साइड के अभी हम Stitching करेंगे तो सबसे पहले हम Front Part में Placket बनाएंगे तो यहाँ Left Side के लिए यह हमने Strip ली है और इस Strip की जो Wedd है वो 3 इंच की है तो Strip को हमें इसके उपर उल्टा रख देना है और यहाँ पर सिलाई लगा के Attach करेंगे इसी तरह से दूसरे साइड के लिए हमने Strip ली है और इस Strip की जो Wedd है वो 2 इंच की है इस Strip को भी हम इसके उपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा के Strip को Attach कर लींगे तो हमने दोनों साइड में Strip को Attach कर लिया है अब यह जो हमारी 3 इंच वाले Strip है इसे हम सीधी साइड में करेंगे उसके बाद हमें इसे 1 इंच का Fold कर लेना है और यह जो सिलाई हमने लगाई है इसी के उपर हमें इसे रखते हुए Stitch करना है यह स्ट्रिप हमें 1 इंच बाहर की तरफ रखनी है और यह जो दूसरी वाली स्ट्रिप है इसे हम सीधी साइड में Turn करेंगे और सबसे पहले 1 इंच का Fold करना है और इस स्ट्रिप को हमें पूरा ही अंदर की तरफ Fold कर देना है तो देखे इस तरह से हमने दोनों साइड की स्ट्रिप को Fold कर लिया है अभी जो 1 इंच बाहर की तरफ स्ट्रिप है इसके उपर हमें दूसरा वाला पार्ट Overlap कर लेना है तो यह हमारा Button Blackit बन गया है अभी हम Back का पार्ट इसके उपर उल्टा रखेंगे और Shoulders Attach कर लेंगे तो हमने Shoulders को Attach कर लिया है अभी हम Color बनाने के लिए नेक का Measurement ले लेंगे तो यहाँ पर जो हमारा Placket है दोनों साइड में उसको हमें Measure नहीं करना है उसके बाहर से ही हम Measurement ले लेंगे तो इस तरह से हमें इसे Measure कर लेना है तो जो हमने निशान लगाया है वहीं तक हम इसे Measure करेंगे तो यह हमारा 17 इंच आया है तो 17 इंच का हम Color कट करेंगे तो Color के लिए हमने यह दो Strips ली है और इस Strip की जो Weight है वो 4 इंच है और इसकी जो Length है वो 22 इंच की है अभी इससे हम Fold करेंगे तो हमने जो Neck का Measurement लिया था वो Total 17 इंच आया था तो हम 17 का Half कर लेंगे तो 17 का Half आता है 8.5 इंच तो हम यहाँ पे 8.5 इंच पर निशान लगाएंगे तो 8.5 इंच हमारा है प्लस Half इंच हम Margin लेंगे सिलाई के लिए तो हम 9 इंच पर निशान लगा लेंगे और इसके बाहर हमें 1.5 इंच तक का Margin रखना है और इसको हमें तीरचा उपर की तरफ जोड़ देना है तो 1.5 इंच तक का हम तीरचा जोड़ेंगे तो ये वाली जो साइड है ये हमारी कुर्ती में अटैच होगी तो इसके लिए यहां पर हम 1.5 इंच तक का Margin करेंगे और यहां से हलका सा Round दे देंगे शेप इस तरह से और यहां पर भी हम पाओ इंच तक का मार्क करेंगे और Round शेप दे देंगे दोनों तरफ हमें हलका हलका सा ही शेप दे देना है तो मार्किंग हो गई है अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे तो इस तरह से यह हमने कॉलर की कटिंग कर लिए है अब इसको हम open करेंगे तो यहाँ पर जो दोनों strips है तो दोनों की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रख लेनी है तो देखें दोनों की सीधी साइड हमने अंदर की तरफ रख ली है उसके बाद यह जो उपर वाली साइड है इसे हमें stitch करना है तो मैं आपको निशान लगा के दिखा रही हूं कि हमें कौन सी side stitch करनी है तो जो corner वाली side दोनों के तरफ वही हमें stitch करनी है तो हमने इसे stitch कर लिया है half inch के distance से उसके बाद कोनों में हम cut लगा लेंगे और पूरे में हमें कट लगा लेने हैं छुटे छुटे और अभी कॉलर को हम सीधी साइड में टर्न करेंगे तो हमने इसको टर्न करके प्रेस कर लिया है तो अभी हम इस कॉलर का फिर से एक बार मेजरमेंट ले लेंगे तो ये हमारा बराबर 17 इंच का है तो अभी हमने कॉर्ती को सीधी साइड में रखा है तो कॉलर को हम सीधी साइड से ही लगाना शुरू करेंगे तो प्लैकेट को छोड़ना है और इसे हम लगाना स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर दोनों पार्ट्स को साथ में पकड़ते हुए हमें स्टिच करना है तो देखें यहाँ पर कॉलर के जो दोनों पार्ट्स है वो हम साथ में ही स्टिच कर लेंगे तो प्लैकेट को छोड़ते हुए हम इसे स्टिच कर लेंगे पूरे राउंड में तो यह हमारा कॉलर बराबर आ गया है एंड तक तो देखें इस तरह से स्टिच कर लिया है हमने और यहाँ पर जो हमारे राउ एज़ेस है तो इसके लिए हम एक स्टिप लेंगे और इस स्टिप की जो वेड़त है वो थ्री इंच की है तो स्टिप को हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे तो ये जो हमारा प्लैकेट है यहाँ पर हम स्ट्रिप को हाफ इंच बाहर की तरफ फोल्ड करते हुए लगाएंगे तो इस तरह से इसको फोल्ड करते हुए हमें पूरे में इसे स्टेच कर लेना है तो ये किस तरह से स्टेच करना है ये मैं आपको मशीन पर दिखाऊंगी तो देखिए ये हमारा कॉलर है तो ये हमने स्ट्रिप ली है स्ट्रिप को हाफ इंच बाहर की तरफ रखना है और इस तरह से फोल्ड कर लेना है और फिर इसको यहाँ से हम स्टेच कर लेंगे तो कुर्ती का कपड़ा हमें चेक करते हुए से स्टिच कर लेना है और दूसरी तरफ भी हम स्ट्रिप को हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इसे स्टिच कर लेंगे तो इस तरह से हमने पूरे में स्ट्रिप को अटेच कर लिया है अब इस strip को हमें अंदर की तरफ fold करना है तो ये easily fold हो जाती है और इसको फिर अंदर से हम एक और सिलाई लगा देंगे तो ये जो raw edges है वो दिखाई नहीं देंगे और एकदम finishing के साथ ये हमारा color लगेगा अब यहाँ पर जो कुर्ती का कपड़ा है उसे हमें खिचते हुए stitch करना है नहीं तो back side में जोल आ सकता है या फिर आप यहाँ पर पहले से pince लगा के भी इसे stitch कर सकते है तो इस तरह से इस पट्टी को हमने यहाँ पर stitch कर लिया है तो back side में भी देखे एकदम finishing के साथ color लग गया है तो अब इस color को हमें इस तरह से fold कर लेना है तो यह हमारा shirt color बनके ready हो गया है अब यहाँ पर shoulder से 8 inch पर हम mark करेंगे और shoulder से ही हम 30 inch पर एक और mark कर लेंगे अब यहाँ से यहाँ तक हम इसे stitch करेंगे उसके बाद हम इसे open रखेंगे तो हमने इसे यहाँ से यहाँ तक stitch कर लिया है बाद में हम यहाँ पर buttons attach कर लेंगे अभी हम sleeves को attach करेंगे तो sleeves को हमें shoulder के ओपर उल्टा रखना है और stitch कर लेना है इसी तरह से दूसरा sleeves भी हम stitch कर लेंगे और sleeves के bottom को double fold कर देंगे तो हमने दोनों side में sleeves attach कर लिया है अभी हम इसको उल्टा करके दोनों side से fitting कर लेंगे और इसके बॉटम को डबल फूल्ड कर देंगे